हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to my channel Shanti peace of mind. दोस्तों, आज मैं श्री गर्भ गीता पाठ करने वाली हूँ। चलिए आप और हम मिलकर इसे पढ़ते व सुनते हैं। श्री कृष्णाय नमः। श्री गर्भ गीता। श्री कृष्ण अर्जुन संवाद है। भगवान श्री कृष्ण का वचन है कि जो प्राणी इस गर्भ गीता का पाठ एवं प्रचार करता है, वह फिर गर्भ में वास नहीं पाता। पांडुपुत्र अर्जुन ने पूछा, हे श्री कृष्ण जी, यह प्राणी जो गर्भ में आता है, सो किस दोष के कारण आता है? जब यह जन्मता है, तब इसको जरा आदि रोग लगते हैं तरह तरह के दुख भोगता है, बुढ़ापे के कष्ट सहता है, फिर इसकी मृत्यु होती है। हे स्वामी, वह कौन से कर्म हैं जिनके करने से प्राणी जन्म मरण से छूट सके? श्री कृष्ण भगवान ने कहा, हे अर्जुन, यह जो मनुष्य है सो अंधा व मूर्ख है, जो संसार के प्रति प्रीति रख करता है। यह पदार्थ मैंने पाया है और पाऊँगा। ऐसी चिंता इस प्राणी के मन से उतरती ही नहीं। आठों पहर माया को ही माँगता है, इसीलिए बारंबार जन्मता व मरता है और गर्भवास के दुख पाता है। पांडुपुत्र अर्जुन ने कहा, हे श्री कृष्ण, यह मन मदमस्त हाथी की तरह है और तृष्णा इसकी शक्ति है। यह मन काम, क्रोध, लोभ, मोह और अहंकार के वश में है तथा इन पाँचों में अहंकार सबसे बली है। सो कौन से यत्न हैं जिससे मन वश में हो जाए? श्री कृष्ण जी कहते हैं कि हे अर्जुन, यह मन निश्चय ही हाथी की तरह है, तृष्णा इसकी शक्ति है, मन इन पाँचों के वश में है। अहंकार इनमें श्रेष्ठ है। हे अर्जुन, जैसे हाथी अंकुश से वश में होता है, वैसे ही मन रूपी हाथी को वश में करने को ज्ञान रूपी अंकुश है। अहंकार करने से यह जीवन नरक में पड़ता है। अर्जुन ने कहा कि हे श्री कृष्ण, कुछ तुम्हारे नाम के लिए वैरागी हुए वन खंडों में फिरते हैं, कुछ धर्म करते हैं। इस विषय में कैसे मालूम पड़े कि जो वैष्णव है वे कौन है? श्री कृष्ण जी ने कहा, हे अर्जुन, जो मेरे नाम के लिए वनों में फिरते हैं वे संन्यासी कहलाते हैं, और जो सिर पर जटा बांधते हैं तथा भस्म लगाते हैं उनमें भक्ति नहीं है, क्योंकि वे अहंकार से ग्रसित हैं। इनको मेरा दर्शन दुर्लभ है। अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे श्री कृष्ण, वह कौन सा पाप है जिससे स्त्री मर जाती है? वह कौन सा पाप है जिससे पुत्र मर जाते हैं? और व्यक्ति नपुंसक किस पाप से होता है?
श्री कृष्ण जी कहते हैं, हे अर्जुन, जो किसी से कर्ज लेता है और देता नहीं है, इस पाप से उसकी स्त्री मर जाती है और जो किसी की अमानत को नहीं लौटाते, उनके पुत्र मरते हैं। जो किसी का कार्य करने का वचन देकर भी उसका कार्य समय पर नहीं करे तो इस पाप से नपुंसक होते हैं। ये सब बड़े पाप हैं। अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे श्री कृष्ण, किस पाप से मनुष्य रोगी रहता है? किस पाप से गधे का जन्म लेता है? स्त्री का जन्म तथा टट्टू का जन्म किस पाप से होता है? श्री कृष्ण जी कहते हैं, हे अर्जुन, जो मनुष्य कन्या दान करते हैं और इस दान का मूल्य लेते हैं, वे मनुष्य सदा रोगी रहते हैं। जो विषय विकार के वास्ते मदिरा पान करते हैं, वे टट्टू का जन्म पाते हैं। जो झूठी गवाही देते हैं, वे स्त्री का जन्म पाते हैं। जो रसोई बनाकर पहले आप खा लेते हैं और पीछे परमेश्वर के अर्थ दान करते हैं, वे बिल्ली का जन्म पाते हैं। जो मनुष्य अपनी झूठी वस्तु दान करते हैं, वे स्त्री का जन्म पाते हैं, जो दासी बनती है। अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे श्री कृष्ण, कई मनुष्यों को अपने धन धान्य दिया है, सो उन्होंने कौन सा पुण्य किया है? और कई मनुष्यों को आपने हाथी, घोड़े, रथ दिए, उन्होंने कौन सा पुण्य किया है? श्री कृष्ण जी कहते हैं, हे अर्जुन, जिन्होंने स्वर्ण दान किया है, उनको हाथी, घोड़े, वाहन मिलते हैं। जो परमेश्वर के निमित्त कन्या दान करते हैं, सो समृद्ध पुरुष का जन्म पाते हैं। पांडुपुत्र अर्जुन ने कहा, हे भगवान, जिन पुरुषों की सुंदर देह है, उन्होंने कौन सा पुण्य किया है? किसी के घर संतति है, कोई विद्वान है, उन्होंने कौन सा पुण्य किया है? इस पर श्री कृष्ण भगवान कहते हैं कि हे अर्जुन, जिन्होंने अन्न दान किया है, उनका स्वरूप सुंदर है। जिन्होंने विद्या दान किया है, वे विद्वान होते हैं। जिन्होंने संतों की सेवा करी है, वे पुत्रवान होते हैं। हे श्री कृष्ण, किसी को धन से प्रीति है, कोई स्त्रियों से प्रीति करते हैं, इसका क्या कारण है? तो इस पर श्री कृष्ण जी ने कहा, हे अर्जुन, यह अज्ञान है, क्योंकि धन, स्त्री सब नाश रूप है, किंतु मेरी भक्ति का नाश नहीं है। तो इस पर अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, हे श्री कृष्ण, राजपाट किस कर्म से मिलता है? विद्या कौन से कर्म से मिलती है? तो श्री कृष्ण भगवान ने कहा, हे अर्जुन, जो जीव श्री काशी में निष्काम भक्ति से तप करते हैं तथा वहाँ देह त्यागते हैं, सो राजा होते हैं। जो गुरु सेवा करता है, सो विद्वान होता है। इस पर अर्जुन ने भगवान जी से कहा, हे भगवान, किसी को धन अचानक बिना परिश्रम किए मिलता है और कोई सारी उम्र रोग रहित होते हैं।
सो उन्होंने कौन से पुण्य किए हैं? तो श्री कृष्ण जी कहते हैं, हे अर्जुन, जिन्होंने गुप्त दान किया है, उनको धन अनायास ही मिलता है। जिन्होंने परमेश्वर का कार्य और पराया कार्य संवारा है, वे रोग रहित होते हैं। अर्जुन भगवान जी से कहते हैं, हे श्री कृष्ण, किस पाप से अमली होते हैं और किस पाप से मनुष्य कुष्ठी होता है? तो श्री कृष्ण जी कहते हैं, हे अर्जुन, जो अपने गुरु की स्त्री से रमण करते हैं, सो अमली होते हैं। जो गुरु से विद्या पढ़कर मुकर जाते हैं, सो गूँगे होते हैं। जिन्होंने कुकर्म किया है, वे कुष्ठी होते हैं। अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे श्री कृष्ण, किसी की देह में रक्त विकार होता है, सो किस पाप से होता है? कोई दरिद्री होते हैं तो किसकी खंड आयु होती है? कोई अंधे होते हैं, पंगुल होते हैं, सो किस पाप से होते हैं? कुछ स्त्रियाँ बाल विधवा होती है, सो किस पाप से होती हैं? श्री कृष्ण भग, कृष्ण जी ने कहा कि हे अर्जुन, सो सदा क्रोधवान रहते हैं, उनको रक्त का विकार होता है। जो आलस्य में डूबे रहते हैं, वे दरिद्री होते हैं। जो कुकर्मी ब्राह्मण को दान देते हैं, उनकी खंडायु होती है। जो प्राणी स्त्री को नंगी देखता है, गुरु की स्त्री पर कुदृष्टि रखता है, जिसने गौ व ब्राह्मण को लात मारी है, सो अंधा व पंगुल होता है। जो स्त्री अपने पति को छोड़कर पराये पुरुषों से संग करती है, सो बाल विधवा होती है। अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण जी से कहा, हे श्री कृष्ण, तुम पार ब्रह्म हो, तुमको मेरा नमस्कार है। पहले मैं तुमको संबंधी जानता था, पर अब परमेश्वर रूप में जानता हूँ। हे पार ब्रह्म, गुरु दीक्षा कैसी होती है, कृपा करके कहो। श्री कृष्ण जी ने कहा, हे अर्जुन, तुम, तुमको धन्य है, तुम्हारी माता को भी धन्य है, जिन्हों, जिनके तुम ऐसे पुत्र हुए हैं। जिसने गुरु दीक्षा पूछी, हे अर्जुन, सारे संसार के गुरु जगन्नाथ हैं, विद्या का गुरु काशी, चारों वर्णों का गुरु ब्राह्मण ब्राह्मण का गुरु संन्यासी है। संन्यासी उसको कहते हैं जिसने सबको त्याग करके मेरे भक्ति में मन लगाया, सो वह ब्राह्मण जगत गुरु है। हे अर्जुन, यह बात ध्यान देकर सुनने की है कि गुरु कैसा हो, जिसने सब इंद्रियाँ जीती हो, जो मोह रहित हो, ऐसा गुरु करे जो परमेश्वर के जानने वाला होवे, उस गुरु की पूजा सब प्रकार से करे। हे अर्जुन, जो गुरु का भक्त है सो मेरा भक्त है। जो प्राणी गुरु सम्मुख होकर मेरा भजन करते हैं, उनका भजन करना सुफल है। जो प्राणी गुरु के विमुख हैं, उनको सप्त ग्राम मारे का पाप है। गुरु से विमुख प्राणी का दर्शन करना योग्य नहीं। जो गृहस्थ गुरु से विमुख हो, वह चांडाल है।
और जिस जिस जगह मदिरा का भांड हो, उस जगह जो गंगा जल है वह भी अब अपवित्र है। हो, इसी तरह गुरु से विमुख का भजन भी अपवित्र होता है। उसके हाथ का देवता भी नहीं लेते, उसके सभी कर्म निष्फल है। कुकर, सूकर, गंधर्व, काक, इन सब योनियों से सर्प की बड़ी खोटी योनि है। इन सबसे भी वह मनुष्य खोटा है जो गुरु नहीं करता। गुरु बिना गति नहीं होती, वह अवश्य नरक को जावेगा। गुरु दीक्षा बिना प्राणी के सब कर्म निष्फल होते हैं। हे अर्जुन, जैसे चारों वर्णों को मेरी भक्ति करना योग्य है, तैसे गुरु की भक्ति और सेवा करना योग्य है। जैसे सब नदियों में गंगा श्रेष्ठ है, जैसे सब व्रतों में एकादशी का व्रत श्रेष्ठ है, वैसे ही हे अर्जुन, सब सेवाओं में गुरु सेवा उत्तम है। गुरु दीक्षा बिना प्राणी पशु योनि पाता है, वह धर्म करता हुआ भी पशु योनि में फल भोगता है। अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे श्री कृष्ण, गुरु दीक्षा क्या है? श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, हे अर्जुन, धन्य जन्म तेरा है जिसने यह प्रश्न किया है कि गुरु और दीक्षा दो अक्षर हैं। हरि नाम इन अक्षरों का गुरु कहलाता है। इन चारों वर्णों को जपना श्रेष्ठ है। हे अर्जुन, जो गुरु की सेवा करता है वह मेरी सेवा करता है, मेरी उस पर प्रसन्नता है। वह चौरासी योनियों से छूट जावेगा, जन्म मरण से रहित नरक नहीं भोगेगा। जो प्राणी गुरु की सेवा नहीं करता सो साढ़े तीन करोड़ वर्ष तक नरक भोगता है। जो गुरु की सेवा करता है उसको कई अश्वमेघ के पुण्य का फल होता है। हे अर्जुन, हमारे तुम्हारे संवाद को जो प्राणी पढ़ेंगे, सुनेंगे और सुनाएंगे सो गर्भवास के दुख से बच जाएंगे। उनकी चौरासी योनि कट जाएगी। इस कारण इस पाठ का नाम गर्भ गीता है। इसे श्री कृष्ण महाराज के मुख से अर्जुन ने सुना है। गुरु दीक्षा लेना उत्तम कर्म है। उसका फल यह है कि नरक एवं चौरासी योनियों से जीव बचा रहता है, उससे भगवान प्रसन्न रहते हैं। जय श्री कृष्ण भगवान। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि वे भी इसका लाभ उठा सकें, उनका जीवन सुखी और समृद्धशाली बना रहे। Thank you.